हरियाणा पंचायत चुनाव को लेकर बढ़ रही गर्मी कुछ और बढ़ने वाली है। जी हाँ, हरियाणा पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई ऐसी खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और नीचे जो लाल बटन है उसको दबा दीजिए और घंटी का बटन दबाइए ताकि हर नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और इस वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक भी कीजिए। तो हरियाणा में सर्दी तक होगी पंचायत चुनाव की गर्मी, जानिए क्या है कारण। जी हाँ, हरियाणा में अब जो चुनाव होने वाले हैं, जो 24 फरवरी तक खत्म हो जाने चाहिए थे, 24 फरवरी तो को नई पंचायतें बन जानी चाहिए थी। इसका मतलब ये है कि सर्दी में ही नई पंचायतें बन जानी चाहिए थी, पर अब ये जो पंचायतें बननी है ये लगभग अगली सर्दियों तक बनेगी, लगभग एक साल लेट होने वाला है ये। और इसके क्या कारण रहेंगे जानिए, इस वीडियो में हम आपको पूरा बताएंगे और वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। तीन नए कृषि कानूनों के विरुद्ध चल रहा किसान आंदोलन अगर खत्म भी हो जाता है तो भी पंचायत चुनाव का आयोजन छठा आम चुनाव जून जुलाई के महीने में भी नहीं करवा पाएगी सरकार। ये ध्यान दीजिए कि जून जुलाई में भी इस तरीके से सरकार इस, इसको नहीं करवा पाएगी, क्योंकि इसका मुख्य कारण यह है कि सरकार ने पिछली फरवरी में गठित की गई 101 नई पंचायतों की वार्डबंदी भी अभी तक नहीं की है। वार्डबंदी का कार्य संपन्न होने में कम से कम 12 दिन का समय और इसके बाद नई वोटर लिस्ट जारी करने में 45 दिन का समय लग जाता है, 45 दिन का समय, डेढ़ महीने का समय लग जाता है। और इन दोनों प्रक्रियाओं को पूरा करने के लिए जिला, जिला निर्वाचन अधिकारी पंचायत को 3 महीने का समय अवश्य लगेगा। इस प्रकार पंचायत चुनाव की तैयारियां होते होते गर्मी निकल जाएगी, पूरी की पूरी गर्मी निकल जाएगी और सर्दी का मौसम आ जाएगा। जैसे फरवरी में इलेक्शन हो जाने चाहिए थी वैसे ही सर्दियां आ जाएंगी। 23 फरवरी को सरकार ने 101 नई पंचायतों का गठन किया था। यह प्रक्रिया तभी पूर्ण होती है जब नई पंचायतों की वार्डबंदी हो जाए, परंतु अभी तक नई पंचायतों की वार्डबंदी नहीं हुई है और वार्डबंदी होने में भी बहुत ज़्यादा लंबा समय लगता है, लगभग सवा महीना लग जाता है। वार्डबंदी होने में 41 दिन का समय लग जाता है और ये बहुत लंबा समय है वार्डबंदी का। और जो वार्डबंदी का 41 दिन का समय है ये भी इसके बाद वोटर लिस्ट भी तैयार करनी होती है और वोटर लिस्ट तैयार करने में भी कम से कम 45 दिन का समय लगता है। 45 दिन डेढ़ महीना हो जाते हैं, तो ये देखिए कि कितना ज़्यादा लंबा समय हो जाएगा। इसके बाद इसका पहला प्रकाशन किया जाता है। इसके बाद मतदाता सूची को कई वार्डों में लगाया जाता है ताकि यदि किसी मतदाता को आपत्ति हो तो वो इसमें जो गलतियां हैं, जो कोई भी मिस्टेक अगर हो जाती है मतदाता सूची में तो उसको वो सही करवा सके। प्रथम प्रकाशन के 3-4 दिनों में आपत्ति दर्ज करवाई जा सकती है। जब सूची लगाई जाती है सभी वार्डों में, उसके बाद 3 से 4 दिनों में आपत्ति दर्ज करवानी होती है और इसके बाद इसका नि-, निवारण जो है वो आने वाले 8 दिनों में किया जाता है।
कोई भी मिस्टेक अगर हो जाती है तो वो आठ दिनों में निवारण किया जाएगा। तो ये हैं बड़े बड़े कारण पंचायत चुनाव को लेट होने के, बहुत बड़े बड़े कारण हैं जो किसान आंदोलन है वो, और वार्डबंदी और नई पंचायतों का गठन, जिसके कारण चुनाव आने वाले सर्दियों में हो सकते हैं और ये बहुत लंबा गैप हो जाएगा, पूरा का पूरा एक साल निकल जाएगा। जैसे पिछले जो इलेक्शन हुए थे उसमें छः महीने लेट हुए थे, इसी प्रकार ये भी बहुत ज़्यादा लंबे समय से लेट हो जाएंगे, लगभग एक साल। तो वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल पर बने रहने के लिए, पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।